नमस्कार श्रोताओं, मुख्य प्रादेशिक समाचारों के साथ मैं अभिलाषा शुक्ला। मोर आवास मोर अधिकार अभियान को लेकर भारतीय जनता पार्टी ने आज रायपुर में प्रदर्शन कर विधानसभा का घेराव करने का प्रयास किया। इसमें प्रदेशभर से पार्टी कार्यकर्ता और प्रधानमंत्री आवास से वंचित हितग्राही शामिल हुए। प्रदर्शन के दौरान कार्यकर्ताओं ने पुलिस द्वारा लगाए गए बैरिकेड्स को तोड़ दिया। इस बीच कार्यकर्ताओं की पुलिस के साथ झूमाझटकी भी हुई। विधानसभा घेराव से पहले पिरदा चौक पर सभा को संबोधित करते हुए पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष अरूण साव ने राज्य सरकार पर निशाना साधा और प्रधानमंत्री आवास योजना पर भ्रम फैलाने का आरोप लगाया। राज्य विधानसभा में आज प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत बनने वाले अधूरे मकानों का मुद्दा गूंजा। वहीं सदन में आज सुपेबेड़ा में पानी आपूर्ति के लिए टेंडर जारी नहीं करने का मामला भी उठाया गया। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने आज गोधन न्याय योजना के हितग्राहियों को सात करोड़ चार लाख रूपये की राशि का ऑनलाइन भुगतान किया। मुख्यमंत्री ने कल विधानसभा में बजट पर सामान्य चर्चा का जवाब देते हुए कहा कि सदन में बजट पारित होने के बाद आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं, सहायिकाओं, मिनी आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं, कोटवारों, रसोइयों, पटेलों और स्वच्छताकर्मियों को बढ़ा हुआ मानदेय मिलना शुरू हो जाएगा। महासमुंद जिले के गढ़फुलझर गांव में बीती रात ईंटों को पकाने के लिए बनाए गए भट्टे के ऊपर सो रहे पिता पुत्र सहित पांच मजदूरों की दम घुटने से मौत हो गई। वहीं एक अन्य मजदूर को गंभीर स्थिति में अस्पताल में दाखिल कराया गया है। रायपुर कलेक्टर डॉक्टर सर्वेश्वर भूरे ने अतिरिक्त वित्तीय भार से बचने के लिए नगरीय क्षेत्रों में निवासियों से अपने घरों या दुकानों में अनधिकृत निर्माण को इकतीस मार्च तक नियमित कराने की अपील की है। और हरियाणा के पंचकूला में आयोजित अखिल भारतीय वन खेलकूद प्रतियोगिता में छत्तीसगढ़ ग्यारहवीं बार ओवरऑल चैंपियन बना है। ये थे अब तक के मुख्य प्रादेशिक समाचार। नमस्कार।